एक्टरस स्वरा भासकर ने समाजवादी पार्टी के नेता फाहाद एहमत से कोट मैरेज करके सभी को हैरान कर दिया था दोनों ने जनवरी में कोट मैरेज की थी और अब मार्च में शादी के कॉमन फंक्शन किये हैं स्वरा फाहाद ने कल जानी 16 मार्च को दिली में अपना वेडिंग रिसेप्शन रखा स्वरा और फाहाद की जोड़ी रिसेप्शन में काफी खूब सूरत लग रहे थी स्वरा भासकर ने पिंक लहगा पैना था जबकि फाहाद एहमल ओफ वाइट शिरवानी में दिखे फाहाद ने शिरवानी के साथ ब्राउन कलर की जूटियां पेर की थी स्वरा फाहाद की जोड़ी हातों में हाथ डाले रिसेप्शन पार्टी में पहुची दोनों ने एक दूसरे के साथ च्रम कर रोमैंटिक पोस दिये स्वरा भासकर फाहाद रिसेप्शन में एक दूसरे की बाहों में खोई हुए दिखाई थी फाहाद ने अपनी डिडी लफ को सभी के सामने गाल पर किस भी किया स्वरा ने अपने लुक को बड़ा ही सिंपल और स्वीट रखा एक्ट्रेस ने गुलाबी लहंगे पर गोल्डन करवाई थी महीं स्वरा भासकर ने अपने लुक को कम्प्लीट करने के लिए मांगती का नेकलेस चूडियां और अंगूठियां पहनी थी आपको बता दे कि शादिया निका नहीं किया दोनों को कोट मैरेज के बाद ऐसे वैडिंग फंक्शन किये हैं जो दोनों के धर्म में कॉमें हैं इस कपल ने हल्दी, संगीत, महंदी, कवाली, नाइट और फिर रिसेप्शन पार्टी रखी थी तो आपको स्वरा और फाहाद का ये लुक कैसे अच्छा लगा हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा, वीडियो अच्छा लगा होतो लाइक जरूर करें, एंटर्टेन्मेंट जगह से जुड़ी खबरों से अब्डेट रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे